आज हम बनाएंगे sabudana khichdi. नवरात्रि चल रहे हैं तो sabudana khichdi तो एक मस्ट व्यंजन है। तो चलिए बनाते हैं खिली खिली sabudana khichdi. तो sabudana khichdi बनाने के लिए हम सबसे पहले एक कप sabudana लेंगे। ये मीडियम साइज़ का sabudana है। तो इसको हमने भिगोना है, पर भिगोने से पहले हम इसे दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो लेंगे। इसे रगड़ रगड़ कर हम sabudana को धो लेंगे, जिससे जो एक्स्ट्रा स्टार्च है वो निकल जाए अच्छे से
और जो खिचड़ी है वो बहुत खिली खिली बने।
स्टार्च निकलने से जो चिपचिपापन होता है sabudana में, जो sabudana khichdi बनने पर इकट्ठा हो जाता है
वो नहीं होता।
और खिचड़ी बहुत खिली खिली बनेगी। तो इस प्रोसेस को हमने दो से तीन बार रिपीट कर लिया है। ये देखिए, एक्स्ट्रा पानी हम निकाल देंगे। बस अभी sabudana को हम भिगो देंगे। sabudana भिगोने के लिए हमें थ्री फोर्थ कप पानी लेना है। उतना ही भिगोना है हमें sabudana, बस जिससे ये भीग जाए। पानी को हमने sabudana के ऊपर में नहीं लाना है, एक्स्ट्रा पानी नहीं डालना है, उससे जो sabudana है वो चिपक जाएगा और बहुत इकट्ठा हो जाएगा। तो इसे अब हम ढक देंगे। चार से पाँच घंटे के लिए हम इसे ढक देंगे। चार से पाँच घंटे के बाद देखिए sabudana कितना खिला खिला और एकदम पानी सोख लिया है sabudana ने, और दाना देखिए एकदम अलग अलग हो गया है। ये देखिए
sabudana फूल कर डबल हो गया साइज़ में,
एकदम अच्छे से भीग चुका है sabudana. ऐसे हम sabudana दबाकर देख लेंगे और ये देखिए कितने अच्छे से ये हाथ में मैश हो रहा है। तो इसका मतलब ये अच्छे से भीग चुका है। तो चलिए बनाते हैं हम sabudana khichdi.
खिचड़ी बनाने के लिए
हमें एक बड़ा चम्मच चाहिए देसी घी। इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच जीरा।
Vrat की खिचड़ी है तो हम इसे देसी घी में ही बनाएंगे।
तो जीरा डालने के बाद इसमें डालेंगे हम करी पत्ता।
अगर आप व्रत में करी पत्ता नहीं खाते हैं तो ये स्टेप को आप स्किप करिए।
मूंगफली तो मस्ट है, इसमें हम डाल देंगे मूंगफली। एक चौथाई कप हमने इसमें मूंगफली डाली है। एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। अब मूंगफली पकाने के बाद इसके अंदर हम डाल देंगे दो लंबाई में कटी हुई हरी मिर्च। इससे जो खिचड़ी में स्पाइसी बना है हल्का सा वो भी आएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। बस अब डाल देंगे इसके अंदर हम लंबाई में कटे हुए एक चौथाई कप नारियल। नारियल डालने से जो टेस्ट है खिचड़ी का बहुत बढ़ जाएगा, बहुत अच्छा आएगा। मूंगफली से जो क्रंचीपन है
खिचड़ी में वो आएगा। एक से दो मिनट के लिए तड़कने के बाद अब इसमें डाल देंगे हम
तो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू।
यहाँ पर हमने फ्लेम को मीडियम ही रखा हुआ है। ये बहुत ही पौष्टिक खिचड़ी बन रही है।
तो बस अब इसे हम एक दो मिनट के लिए इसको पका लिया। तो इसमें डाल देंगे हम व्रत का सेंधा नमक।
नमक डालने के बाद में अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। बस अब ये मिक्स हो गया है। अब इसके अंदर डाल देंगे हम जो हमने sabudana भिगो कर रखा था उसे। ये देखिए कितने बढ़िया से sabudana भीग चुका है और कितने बढ़िया से sabudana जो है एक एक दाना अलग हो चुका है।
Sabudana डालते ही हम फ्लेम को लो कर देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए हम पका लेंगे। वैसे भी sabudana बहुत सॉफ्ट होता है तो हमने इसे लो फ्लेम पर ही पकाना है। हमने sabudana को तब तक पकाना है जब तक कि ये पारदर्शी मतलब ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। यहाँ पर हम करछी को चलाते जाएंगे और ये देखिए दो से तीन मिनट के अंदर ही sabudana जो है पारदर्शी दिखने लगा है। इसका मतलब खिचड़ी तैयार हो गई है। ये देखिए कितनी परफेक्ट खिचड़ी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए अब हम इसे सर्व करेंगे। एक प्लेट लेंगे और उसमें खिचड़ी हम लगा देंगे। देखिए कितने सुंदर मोती लग रहे हैं, एकदम खिला खिला sabudana बना है।
कितनी परफेक्ट खिचड़ी बनकर तैयार हुई है। अब हम हाथ में लेंगे कुछ क्रश करी हुई काली मिर्च, उसे खिचड़ी पे डाल देंगे। ये एकदम ऑप्शनल स्टेप है, पर हाँ आधा नींबू ज़रूर निचोड़िएगा आप खिचड़ी के ऊपर। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट खिली खिली sabudana की khichdi बनकर तैयार है। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। Thank you.